बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalamo alaikum दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आप लोग के लिए एक और बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है chicken tandoori without oven. आज हम सीखेंगे कि हम इसको बिना oven के कैसे बना सकते हैं घर में मज़ेदार। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जिसके लिए मैंने वन के जी चिकन ली है और चिकन में मैंने इस तरह से कट लगा लिए हैं। देखिए, chicken tandoori में हमें कट लगाने ज़रूरी होते हैं ताकि मसाला जो है अंदर तक चिकन में चला जाए। साथ ही मैंने लिया एक चमचा लहसुन का पीस, एक चमचा नमक, दो चमचे लेमन जूस और एक चमचा पिसी हुई मिर्चें। अब आप एक बाउल ले लें और उसमें तमाम चिकन को ऐड कर दें। इसकी मैरिनेशन हम टू स्टेप्स में करेंगे। फर्स्ट स्टेप में हम इस तरह से करेंगे। इसमें नमक, पिसी हुई मिर्चें, लेमन जूस और लहसुन का पेस्ट ऐड करके आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें। इसको हम मिक्स करके तकरीबन एक घंटे के लिए मैरिनेट होने रख देंगे। इसके बाद हम इसकी दूसरी मैरिनेशन तैयार करके वो इसमें ऐड करेंगे। देखिए यहाँ जो मसाला अच्छे से चिकन में लग गया है। अब आप इसको कवर करके एक घंटे के लिए रख दें। सेकंड मैरिनेशन के लिए मैंने लिया है फोर स्पून दही, थ्री स्पून चिली गार्लिक सॉस, एक चमचा चाट मसाला, एक चमचा पिसा हुआ गरम मसाला, हाफ स्पून पिसी काली मिर्चें और क्वार्टर टी स्पून जर्दे का रंग। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब आप एक बाउल ले लें और उसमें फोर स्पून दही को ऐड कर दें। साथ ही आप इसमें पिसा गरम मसाला, चाट मसाला, काली मिर्चें, जर्दे का रंग और चिली गार्लिक सॉस ऐड करके आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसका पेस्ट तैयार कर लें। देखिए ये यहाँ अच्छे से मिक्स हो गया है। चिकन को मैरिनेट हुए भी एक घंटा हो गया है। अब हम इस तैयार पेस्ट को चिकन में ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स आपने बहुत अच्छे से करना है। इसके जो कट्स हैं आपने उसके अंदर तक मसाला लगाना है ताकि मसाले का जो फ्लेवर है वो चिकन के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए अच्छे से ये यहाँ मिक्स हो गया है। अब आप इसको कवर करके मज़ीद एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दें। अब आप एक पैन ले लें और उसमें टू स्पून ऑयल डाल के उसको हल्का सा गर्म कर लें। चिकन को मैरिनेट हुए मज़ीद एक घंटा हो गया था। अब आप इसमें चिकन ऐड कर दें। आपने चिकन बहुत ज़्यादा नहीं इसमें रखनी है, बस आप इतनी चिकन ही डालिए पैन में कि आप इसको इजीली टर्न कर सकें। तकरीबन तीन मिनट आपने इसको बिना टच किए पकाना है हल्की आंच पे। इसके बाद आप इसको इस तरह से टर्न कर लीजिए, इस तरह मैं आपको दिखा रही हूँ। और इसी तरह आपने इसको दूसरी साइड भी तीन मिनट बिना टच किए पकाना है। देखिए तीन मिनट यहाँ हो गए हैं। अब आप इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल दें और जो थोड़ा मसाला आपके पास बाउल में रह जाता है वो भी आप इसके ऊपर ब्रश की मदद से लगा लें।
इसके बाद आप इसको कवर करके तकरीबन 10 मिनट हल्की आंच पर पकने के लिए रख दें। 10 मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। तकरीबन चिकन हाफ़ कुक हो गई है। अब आप इसको फॉक की मदद से दोबारा टर्न कर लीजिए। देखिए इस तरीके से। और इसको आप दोबारा कवर करके दूसरी साइड भी 10 मिनट हल्की आंच पर पकने के लिए रख दें। देखिए 10 मिनट हो गए हैं, चेक कर लेते हैं। क्या खुशबू आ रही है। चिकन जो है तकरीबन रेडी हो गई है। मैंने कोयला भी साथ साथ गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें हम कोयले का दम देंगे। देखिए कित लुक में कितनी ज़बरदस्त लग रही है। अब आप इसमें कोयला रख दें और कोयले के ऊपर दो तीन ड्रॉप आप ऑयल के डाल के इसको कवर कर दें ताकि तो कोयले की जो खुशबू है इसमें जज्ब हो जाए। Chicken tandoori बन के यहाँ बिल्कुल रेडी है। मैं आपको इसे डिश आउट करके दिखाती हूँ। इसी तरीके से आप तमाम चिकन को रेडी कर लीजिएगा। बहुत मज़ेदार और परफेक्ट रेसिपी है। देखिए क्या लुक में लग रही है ज़बरदस्ती। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। मज़ेदार सी Chicken tandoori इंजॉय कीजिए। वाओ, बहुत मज़े की है। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।